रिलाक्स कर लीजे, सिर्फ सोच से, एक एक संकल्प, एक एक रिलाक्सेशन का फिलिंस, क्योंकि संकल्प से ही स्रिष्टी, आपका क्रिएशन, आपका सुमेटिक मेमोरी, आपका दिने बेटन, संस्कारा, संकल्प, पावर्फुल, आप सोल, मालिक हो, सब कुछ के चलाने की सिस्टेम आपके हाथ पे है, खरड़ाई के पीछे, अपने आथ को एक पावर्फुल लाइट, उर जाके सुरूत के रूप में देखिए, हल्की से देखने का प्रयास कीजे, नो फोर्स, जास्ट रिलाक्स, और जाका सुरूत, कुछ को महसूस कीजिए, जास्ट एक मिनिट क्योंकि आज आज आप अपने हरी कोडिंग को चींज करने जा रहे हैं, जिससे आपका संस्कारा तैयार होगा है, एक भीडिवारी है आपकी स्क्रीन पे, कैसी सुप्रीम सोल से आपके अंदर एनरजी समाही धोरी है, प्रीन पे देखिया स्टे से हलके से, खुद को महसूस कीजिए उस जगह पे, अभी आपका हरी एक सेल को महसूस कीजिए, एक एक सेल गुलाकार उसके अंदर न्यूक्लियस और वो न्यूक्लियस के अंदर आपका डियन पैटर्न ऐसे हर सेल में हैं, हरी कोश में हैं, उतना आपके सारा बैटरी बैलन्स होता जाएगा, और आप सुप्रीम बैटरी से जूर के रहेंगे, तो आप भी सदा चार्ज रहेंगे, विजयलाइस कीजे, कॉल कीजे अपने विजयलाइस पावर को, संकल कीजे, मेरा विजयलाइस पावर क्लियर और इस पश्ट है हम, मैं जो देखना चाता हो, वो में देख सकता हो, मैं जो सोचना चाता हो, वो में सोच सकता हो, मैं आत्मा हूं, बहुत ही अद्भूद एक शक्ति हो पावर्फुल अभी आपसे बहुत सारा लेजर भीम निकल रही है एक सेल में जा रही है वो लेजर भीम आपके पूरा बॉड़ी में नर्वस सेल ब्लाड सेल अलग-अलग सिस्टम के अलग-अलग सेल है आप एक सेल को एक-एक सिस्टम की चूज करोगे जैसे पूरा नर्वस सिस्टम के लिए एक सेल को चूज करो उसका कोडिंग चेंज करेंगे पूरा नर्वस सिस्टम चेंज होगा क्योंकि पूरा सफ्ट्वेर एक चीज़ का है विजुलाइज करो यू कान विजुलाइज एफ्रीधिंग यू आर पावर आप लाइट हो कुछ भी कर सकते हो एनरजी हो कहीं पे भी आप पहुच सकते हो बहुत फास्ट बॉडी नहीं हो जो आपको पैदल करके जाना परेगा अपने लाइट के हाथ को यूज कीजे लेजर बीम के तरह आपके किलने निकल रही है फोकस लेजर बीम नारवस सिस्टम का सेल एक सेल को चूज कीजे और उसके अंदर पैनिक्ट्रेट हो जाई है अपने रे के द्वारा लियलाइज कीजे एक सेल को चूज कीजे एक सिस्टम से उस सेल का निकलियस में जाई है निकलियस जास्ट एक गूल बॉल के तरह है जिसके अंदर प्रोमोजोम रहती है डियने रहती है और एक एक डियने में संस्कारा की कूडिंग रहती है आपने जो थोर्स क्रियेट की सब एक एक सोमाटिक मेमोरी में सब चला गया डाउनलोड हो गया अभी जो अन्वान्टेड डाउनलोड हुआ वो सब इन्फर्मेशन को हम आज डिलेट करेंगे सोच से क्योंकि सोच से तयार हुआ है तो मिटेगा भी सोच से वोन थौट एवर्थिंग वैनिश वन थौट एवर्थिंग प्रियेट वन थौट इसे एवर्थिंग वो पावर्फुल थौट लेजर भी में फोकस चलिए अभी आप एक पावर्फुल डॉक्टर के तरह एक एक सेल को विजुलाइज कीजे एक एक सिस्टेम का चलिए नावस सिस्टेम में आत्मा के सबसे करीब रहते हैं नावस सिस्टेम एक सेल को चूज करिए नावस सिस्टेम का उसके नियुक्लियस जस्ट विजुलाइज करते चाहिए चितनी भी विजुलाइज हो लॉजिकल बेहन को यूस मत कीजे कैसे दिखने में हैं क्या है आपको जो दिख रहा है वो ही सकते है आपने इंटुशन पावर को विश्वास कीजे खुद की हिलिंग पावर को विश्वास कीजे गौड री कोडिंग को हाथ लगाना है आपको कोडिंग मतलब एक एक बिंदू आप बिंदू हो गौड फादर बिंदू है और एक समस्कार भी एक एक बिंदू है बिंदू से ही बिंदू का चेंज हो सकता है पुड यहन को देखिए जैसे कि दो स्नेक एक सादू पर उठ रही है सारा मेमोरी इसमें डाउनलोडर है आप आत्मा ने जो जो किया इतने जन्दम से सवी सोमाटिक मेम्बरन में हैं सोमाटिक मेमोरी में कॉल कीजिए उसको आपके सामने आने के लिए आपके कंप्यूटर में जस्ट वान थोट और चूच वान वान टेट बिंदू है आपको दिख रहा है अंदर दिख रहा है काला काला बिंदू कोई ब्लैक डॉट कोई ग्रे डॉट तो दिएने से उस प्राटन को इरावे इराडिकेट करिए निकाल देजे आपके पास लेजर ब्रीम है आप सोल से लेजर ब्रीम निकल देए फोकस ये सब दिएने में आपके रिलेशन्शिप का भी दिएने हैं अच्छा रहेगा सदा खुशाल रहेगा सब के साथ प्यार देना है और प्यार लेना है मैं चूस करती हूँ हर एक डेने कोट मेरा रिलेशन्शिप का सब पॉजिटिव और लफ फूल हो जाए चूस कीज़े कोडिंग को चेंज कीज़े कॉंसेस ले देखिए आप आत्मा से 360 दिग्री एनर्जी निकलता है चारों तरफ पर अभी इस बक्त आपको एक लेजर भीम देना है जो फोकस है 360 दिग्री बाला जो रेज है आपका वो आपका किरने हैं पर अभी ये सरजरी के लिए कोडिंग चेंज के लिए आपको जो लाइट देना है वो फोकस लाइट है लेजर लेजर थेरापी कितने हम सुनते है पर लेजर तो आत्मा से खुद निकालते है जब वो फोकस हो जाता है किसी चीज को चेंज करने के लिए डिस्ट्रॉय करने के लिए हिल करने के लिए ठान लेता है और कर देता है फोकस करो अपने इरादे को पावरफुल फोकस सारा रिलेशन्शिप की जितनी भी पास्ट जनम ये जनम में आपका इशूस है बहुत सब क्यारी कर रहा है ये मेमोरी चीप इसमें आप चेंज करो पुराने को रिप्लेश करना है जस्ट नए आपके पास सदा है प्यार इन बेल सिस्टेम आपका तयान नहीं करना पड़ेगा रिलेशन्शिप में प्यार आपका इन बेल सिस्टेम रिप्लेश करके वो डाल दीजे सोचिए मेरे रिलेशन्शिप में कुछ भी मन मोटाव है इसी भी रिलेशन में वो आत्मा को मनने नहीं है अकसेप्टेट नहीं है उसे आज कौन सस्लि में चेंज करता हो कोडिंग को चेंज कीजे और पावरफुल रिलेशन्शिप की कोडिंग लगा दीजे इस कोडिंग का नाम है आर आर फॉर रिलेशन्शिप पावरफुल कोडिंग ये रिकोड करने के टाइम आप आपके स्थिती पे हो पूरा बॉडी का मन का चार्ज आपके पास है कुछ भी चेंज कर सकते हो कुछ भी जिस जिस के साथ आपका रिलेशन्शिप का इसू से मनी मन में उसका नाम भी ले सकते है और कोडिंग को चेंज करते चाहिए लाइक अ कम्प्यूटर साइन्टेस्ट ये कोडिंग का नाम है आर पावरफुल रिलेशन्शिप टु एवरीबोडी तु माइसल्फ आप खुद के साथ खुदा के साथ यूनिवर्स के साथ सारे आत्माओं के साथ आपका रिलेशन्शिप चेंज हो रहा है पावरफुल और ही है लवफुल उस जगा पे जहाँ पे आपको कहीं पे दर्थ है कहीं से आपका एक्सपेक्टेशन फुल्फिल नहीं हुआ उसको लेट को कीजए वो कोडिंग रखेंगे दूस्से आपका फायदा क्या होगा सोचिए यूर ग्रीट बिजनेसमैन तो सोचिए क्या फायदा हो सकता है और्गन डैमेज हो सकता है सिल दीरे दीरे डीरे डीड हो सकता है मन की अनर्जी लो हो सकता है यह सब आप एफोर्ट नहीं करते हो तो इसको चेंज करिये पावर्फुल डिलेशनशिप आर कोडिंग सब के साथ सब के साथ ऐसा नहीं संसकार एक के साथ परिवर्तन होता है कभी नहीं एक के साथ ठीक कर लो तो दुनिया के साथ वो संसकार हो जाता है एक के साथ गुस्सा कर लो तो सब के साथ गुस्सा धीरे धीरे आजाता है तो जब आप लफ्फुल रिलेशन्शिप चूज कर रहे हैं कॉंसेसली कोडी नमबर आर फिल कीजिए उस पावर्फुल आर को रिलेशन्शिप आपके नर्वस सिस्टेम में एक सेल को लिया उसका कोडिंग चेंज किये पूरा नर्वस सिस्टेम का डिने कोड चेंज हो गया तोकि एक दुसरे को कॉपी करता है अंदर का पूरा कम्प्यूटर कॉपी पेस्ट के उपर चलता है कॉपी अन पेस्ट ब्लाट हमारा संसकार को फ्लो करता है ब्लाट की एक सेल को लेना उसके निपलियस में जाना अलके से उसके क्रोमोसम में जाना दिने को डिन आर को चेंज करना है अभी आप कभी नहीं बोलेंगे मेरा ब्लाट में ही गुस्सा है ब्लाट में ही यह है क्योंकि ब्लाट में जो थे आज आपने कंपेटली चेंज किया कॉंसेसली और चेंज करने के बाद गॉड़ फादर को सरेंडर कर दीजे उसके बाद लेंफाटिक सिस्टम में जो दियने कोड है उसका एक सेल को लीजे उसके अंदर आर को चेंज कीजे रिलेशन्शिप मिठा प्यारा कॉंसेसली चेंज कीजे आपके साब कॉंसेस माइंद को सिर्फ विज्यालाइजेशन पता है वो वार्ट्स नहीं समझते हैं येस आप उसको जो करके दिखारे हो आप वो उनको समझ में आता है इसलिए बच्चों को पिक्चर दिखाया जाता है बच्चे में लॉजिकल ब्रेन जादे अक्टिव नहीं होता सबकॉंसेस प्रेनी अक्टिव रहते हैं आप आपके सबकॉंसेस को सिल्डन दे रहे हैं आर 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 फॉर रिलेशन्शिप पावर्फुल कर रहे हैं उसको हरी एक सिस्टिम का स्केलेटन सिस्टिम का एक सेल लीजे उसमें आर को पुट कर दीजे पावर्फुल आर को और ये सब आप लेजर जिनके थूई ही कर रहे हो क्योंकि आपका हैंड सी है लेजर क्योंकि आप एक लाइट हो लाइट के तरह भीएव कीजे बॉडि के तरह नहीं कैसे आर कूप करता है कैसे मुफ करता है कैसे फ्लू करता है लाइट बादॉ Πादाट बहुत कभीर सोचना है आपको, क्योंकि आप डीप हो, जितनी भी अविशन मिला आपको, अंदर ये अंदर, जाए आप से ज़्यादा बड़ा साइन्टीस्ट, आप के लिए, आप किस आप से ज़्यादा बड़ा डॉक्टर, आप के लिए कोई नहीं हो सकता, क्योंकि आप क्रियेटर हो, मा के गरफ के याद करो, आत्मा जी, चलो मा के गरफ में, जिस दिन आप प्रवेश किये थे, तीन महिने के अंदर, उस दिन बॉड़ी तयान नहीं हुआ था, छोटी से एक लंप था, पिंड था, आपने आया, आपके साथ पूरा मेमोरी को लेके आया, पूरा मेमोरी चीप, आपके साथ, संस्कारा, उसी संस्कारा के थुरू आपने बॉड़ी को डिवलप किया, माइंड को डिवलप किया, वुद्धी संस्कार को डिवलप किया, याद कीजे, वो दिन, जिस दिन आप प्रवेश किये थे, एक लाइट, धीरे धीरे बॉड़ी बनने लगा, उस दिन भी तो आप DNA कोट को बनाये थे तो आज क्यों चेंज नहीं कर सकते उस दिन आप जैसे कॉपी पेस्ट किया था आज आप कॉंसेसलेस को चेंज कर रहे पैरेंटल कर्मा पास्ट कर्मा आपके रूट चक्रा में बेसब्दा स्वाइन पास्ट कर्मा उसमें कभी भी कोई रिलेशन्शिप का इशू होगा तो उसको आज चेंज कर दीजे हरे एक सिस्टेम की DNA में एक पावरफुल आर डाल देजे रिलेशन्शिप विजिलाइज कीजे कोई आपके आपका DNA को तयार नहीं किया था इसको विवास कीजे आप तयार किये थे यू आर क्रियेटर क्यों अपना वैलू को आप भूल गए अभी आपको वैलू को याद करने का टाइम है अपने सिट पे सिट हो जाएए प्लीज चार्ज ले लीजे किसी को नहीं देना है ये मालिक बन का चार्ज राजा बनने का चार्ज एक एक और गयन एक एक सेल आपका बात सनेगा आप मालिक जो हो और एक एक सिस्टेम का एक एक सेल को आप चूस करेंगे पूरा सिस्टेम चेंज होगा अभी आप सूचेंगे कैसे जैसे आपने तयार किया था वैसे चलिए आपने फोग छोटे की अवस्ता में पिंडे की अवस्ता में उस टाइम आपका जो लंप था बॉडी का कुछी सिल से बना हुआ था याद किजी सब याद आएगा शब विजुलाइस कर पाएंगे प्लीज याद तो कीजे उस टाइम एक एक सल से एक एक सिस्टेम बना है सिर्फ उस एक एक सल में अलग अलग बैचित रहे अलग अलग बिशेस्ता है कोई नर्व का सल था उससे पूरा नर्वस सिस्टेम बना पहला एक स्केलिटन का सल था उससे पूरा स्केलिटन सिस्टेम बना बोन सिस्टेम एक ब्लाट का सिस्टेम था उससे पूरा ब्लाट सिस्टेम बना एक lymphatic cell था, उससे पूरा lymphatic system बना एक hormone का cell था, उससे पूरा hormonal system बना endocrine system उस जगा पे जाईए, भू मरूला उसमें कुछ ही cell था, few cells उससे आपने एक Excel को एक एक प्रोग्रामिंग करके आपके संस्कारा का थ्रूप इतने बारा बाड़ी बनाया तो कौन प्रियेटर है, आप अभी चेंज कौर न करे पाएगा, आप करेंगे आप खुद के लिए चेंज, कोई भी डाउट कोई भी जज्जमेंट कैसे हो सकता है, यह सब छोड़ दीजे, अभी इश्चन लिटको कीजे, यह आपका विटरमेंट के लिए है, सिर्फ आप आपके रिलेशन्शिप के हर कि तर इंद्ट को चेंज कर लेए, जैसे आप ने एक स्ल्स एक सिस्टेम बनाया एक एक सिस्टेम के लिए एक एक सली आपके लिए था वो छोटी सी बादी में मरूला में एक एक स्ल means इंसल को आज आपको पकरना है, उसी से पूरा सिस्टेम को चेंज करना है, सोचिए, डीप, डीप, सोचिए, क्या नहीं कर सकते आप, उस समय भी तो कॉन ससली नहीं किये थे, इसलिए आपने जैसा संस्कारा लाए थे, वैसा प्रिंट हो गया, पर अभी आप जाकरीथ हो, आवर में हो, आवरनेस में है आप, अभी आप चेंज कर सकते हो, आपके रिलेशन्शिप, यू कैन, आपका मुलाधरा चक्रा, बेस आप दा स्पाइन, आपका पास्ट का कर्मा, आपका स्वधिष्टन चक्रा, बिलो दनेवल, आपका प्रेजंट कर्मा, आपका मुलाध मनिपूर चक्रा, आपका प्रेजंट कर्मा, माबाप के साथ, आपके एंसेस्टर के साथ जो कर्मा, आपके हाट चक्रा चेस्ट में वो आपका, जितनी भी आपने किसी के लिए भी प्यार के बिरुद्ध कोई भी एनर्जी डिवलप किया है, ट्रेड, डाउट, वो सब एकुमूलेट होकर हाट चक्रा में देवलप होगी है, आपकी थ्रोट चक्रा, गले में आपका कम्यूनोकेशन कर्मा, जो आपने कम्यूनोकेशन से बनाया किसी से बात करते हुए, कोई भी इरिटेशन वाला बात कभी भी किसी से आपकी ये, कभी भी आपने कभी आपने साथ किसी के साथ जूट बोले, जो भी आप आत्मा को टॉलरिक नहीं है, जो आपका प्रकीती नहीं है, आपका धर्म नहीं है, वो सर्प थ्रोट चक्रा में आकमूलट होते हैं, आपका धर्ड़ड़य में आपका थौड़ करमा, आपने किसी के लिए भी गलत थौड़ क्रीयेट की, तो उससे भी खर्मा तैयार होता है, तो वो आपका थाड़ाई में अकुमुलेट हो गया और आपका ख्राउन चक्रा में टॉप अप दा हेड आपका स्पिरिच्वल कर्मा सोचिए क्या नहीं कर सकते आप स्पिरिच्वल कर्मा क्या है गवान ने आपको जिसके लिए भीज़ा आपका लाइप परपस जो है आपके अंदर जो सेवा धर में है वो आपने बंद करके रखा जहां जहां पे वो आपका कर्मा एकुमुलेट हुआ है जभी आप आत्मा अपने थडाई पे थडाई और सहसार के बीच में बैठके अपने एक एक फाइल जो आपके सामने आ रही है आपका एक एक सिचुएशन उसको डिल नहीं कर पाए पास्ट को इकरमा आए उसको डिल और हिल नहीं कर पाए तो वो आपको मुलेट हो जाता है मुलाधार चक्रा में आपका कोई प्रेजेट फाइल आया और आपने उसको अच्छे से हिल नहीं कर पाए वो एकुमुलेट हो जाता है आपका सैक्राल चक्रा में आपका कोई भी प्रेजेटल करमा या प्रेजेट के साथ अंसिस्टर के साथ वो फाइल को आप डेवलफ नहीं कर पाए तो वो एकुमूलेट हो जाता है आपका प्रेरेंटल चक्रा यानि मानेपूर चक्रा में किसी के साथ भी आप लबफुल सिटुएशन में नहीं थे तो वो हेट्रेट का कर्मा आपकी हाट चक्रा में जो आपका चेस्ट और हाट उभारी करता है आपका कम्यूकेशन से स्कील जब जब डिपलीट हुआ है तब तब आपका कर्मा तैयार हुआ है आपके ध्रोग चक्रा में आपका आपका थोट लेविल में जब आपने किसी को दुख दिया खुद को दुख दिया भगवान को दुख दिया आपके थाड़ा ही को ब्लॉक कर दिया है वो कर्मा ने सोचिए जरा क्या नहीं कर सकते आप और आपका स्पिरिच्वल कर्मा भगवान पिता आपके खुद हायर सल्फ के जैसा आप आत्मा का एक मात्रे वेलुईशर सब आत्मा हमारी वेलुईशर है पर गौट फ़दर गौट फ़दर क्या है ओल्वेस एवर्निस में है तो हंड़िद परसंट सदा वेलुईशर है सदा आपके लिए जो अच्छा सोचते हैं उसके लिए आप कुछ नहीं करोगे उसको जो अपने बादा किया वो नहीं निभाओगे आपका सोल परफस पूछिए उनसे सिर्फ अपने जीवन को चलाना कर्मों को आगे लेके जाना ना कि इस दुनिया में कुछ करना भगवान के लिए वो आपका सोल परफस जब आप नहीं करते हो तो वो भी फाइल पोस्पॉंड होके जमा हो जाता है यह हरी एक फाइल दाजब डिलीट करेंगे यह आपको सर्व नहीं करता हूँ आपके लाइफ को स्मूट नहीं करेगा यह इसको लेट को कीजे अलाधार चक्रा से आपका पास्ट करमा को लेट को कीजे और बवान के साथ आपका पास्ट करमा को चूस कीजे बवान के साथ आपका हर रिस्ता सुन्दर है आपका प्रेजेंट करमा को बवान के साथ चूस कीजे सक्राल चख्रा में जूसकीजे आप मेरे प्रेजंट में रहो मेरे साथ रहो हर एक शन में गाइट करो कोई भी फाइल जमाना हो पाए मनीपूर चखरा में आपका फाइल परेंटल करमा भगवान को अपने पेरेंट के रुप में किलेम कीजे, आपके हरी एक रिष्टे में भगवान को क्लेम कीजे, वो आपके पिता, माता, बंधो, सखा, साजन, आपका टिचेल, गुरु, भाई, बैहन के रूप में आपके साथ हो रहे, ताकि दुनिया में आपका हरी एक रिष्टा सुन्दर हो, आपके माता के रूप में भगवान को क्लेम कीजे, वे प्रभू, आप मेरे माता के रूप में आऊ, जितने जितने आपके साथ भगवान का रिष्टा अच्छा होता जाएगा, सारे रिष्टे वगवान के साथ अच्छा होते जाएगे, वो वो रिष्टे बाहर भी सुन्दर होता जाएगा, ये लौ है, एक्सप्ट कीजे, लौ यूनिवर्सल होता है, किसी की हजबन के साथ, पत्नी के साथ रिलेशनशिप ठीक करना है, तो भवान को अपना साजन बनाएए, उसको क्लेम कीजे, अपने बेटर हाप के रूप में, तो बाहर आपके बेटर हाप के साथ, पर्टनर के साथ आपका रिलेशनशिप अच्छा हो जाएगा, क्योंकि आपका लाइफ पर्टनर सिर्फ भवान है, सारा लाइफ में वो ही आपका साथ रहेगा, यह सत्त है, मान लीजे, किसी के लिए भी हाट चक्रा में अपने हेटरेट करमा को अब्सोब किया, तो आज इसको डिलेट करके लव को क्लेम कीजे, कमिनिकेशन में किसी के साथ भी अपने कभी भी जूट, कभी भी कुछ भी बोला, गलत शब्द ही उसकिया, तो उस करमा को चेंज कीजे, और मधूरता, सत्तिता, सुन्दरता की बोल उसमें डाल देजे, कर सकते आप, सब कौनसस पैटरन को चेंज कर दीजे, इनफॉर्मेशन ही तो था ना, अभी ये नया इनफॉर्मेशन को पुट कीजे, एक इनफॉर्मेशन दुष से इनफॉर्मेशन को रिप्लेश कर सकता है, है ना, कर भी रहा है, है ना, थार्ट पॉसेस में किसी के लिए भी कुछ भी पकड़ा है तो थर्ड़ई में सब के लिए प्यार डाल दीजे सब के लिए आज से अवसंदर सोचेंगे थार्ट लेबल पर भी नो जजज्मेंट, नो जजज्मेंट, नो जजज्मेंट जो जैसा है, जो है, ठीक है बगवान जैसा है जो है बीटिफुल है इनिवर्स जैसा है जो है बीटिफुल है एकसेट कर लीजेए इसे ड्रामा बहुत संदर है एकसेट कर लीजेए सluded है कि आपका क्राउंच जळें इस पिरिश्वल कर्मा को आज आप हील कर दीजे और आपके दीडेने में आपका सोल परपस को इंतिग्रेट कर लीजे हरे इक कर्मा जो अपने चेंच किया स्भ आपके Life के साथ इंतिग्रेट कर लीजे तीन बर integration बोलेंगे आप आपके लाइफ में उसको समा देंगे क्योंकि thoughts से create होता है सब कुछ और thought आपके बस अथा है, अथा, powerful thought है सब आपके जोली में, निकालिए एक powerful thought को integrate करने के लिए जब बोलेंगे उसको आपके लाइफ में integrate करना नहीं तो change तो किये आपने, पर उसको समाना भी है ना तो integrate, integrate the नया information in your whole body, whole chakra system, whole mind system intellect, sanskara, DNA code, सब में आप integrate कर रहे हो integrate, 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 final integration समा दीचे सोचिए, छोटे से body में जब आप प्रवेश किये थे, वो पिंडे में एक एक master cell था, जो master cell से एक एक system बना, call कीजे वो master cell को अभी, nervous system के master cell को call कीजे, आप सिर्फ call कीजे, जस्ट कोई आपके सामने आ जाएगा, कॉल देन, अंदर से कॉल कीजे, आज आपको चेंज करना ही है, by hook, by crook, आपके पस और कोई option नहीं है, क्योंकि रिलेशन्शिप के ब्लॉक, जो भी है, बगवान से शुरू करके, आत्माओं से शुरू करके, खुद के साथ रिलेशन्शिप, यूनिवर्स के साथ रिलेशन्शिप, सब आपको चेंज करना है, तो आरवाला कोडिंग को, हर एक master cell में आप डाल दीजे, नर्फ नर्वस सिस्टेम की master cell, डास सिस्टेम की master cell, लेंफाटिक सिस्टेम की master cell, स्केलेटन बोन सिस्टेम की master cell, एंडोक्राइन सिस्टेम की master cell, हर एक master cell में डाल दीजे, पावरफुल, जमकता हुआ आर, अभी ये हर एक master cell एक एक system में जा रही है पूरा system को change कर रही है इससे आपके साथ organ का relation भी अच्छा हो जाएगा हर एक cell का relation अच्छा हो जाएगा हर एक system का relation अच्छा हो जाएगा क्योंकि अपने master cell में code change कर दिया आप दुनिया के बेस्ट coding master हो soul हो क्या नहीं कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं एक सोच everything solve कुछ आपके पास आफस्टा के नहीं बन सकता इतना बड़ा पावर हो मेरा के लो अभी आफ इसके इंटिक्रेट करेंगे सारा सिस्टेम को master cell के साथ वो वाले सिस्टेम और उस सिस्टेम के साथ करेंगे इंटिक्रेट करेंगे इंटिक्रेट करेंगे इंटिक्रेशन, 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 को देखो दुकूती के बीच में एक जमकता हुआ डाइमंड स्पार्क्लिंग पावर्फुल डाइमंड क्रिस्टल आप आत्मा डाइमंड एक हीरे के तरह हो अभी आप एक ब्यूटिफुल सा मैजिक करने जा रहे हो आप आपके आत्मा का ही एक जिरॉक्स कौपी के तरह एक दुसरा आत्मा को निकलके आपका जस्ट एक लोन आत्मा आपके जैसा ही दिखने में है आपका ही एक सरूप है आप उसको आप से आपके थर्ड़ई से बाहर दो तीन इंच की बाहर आपके थर्ड़ई जहां पे है उस लेविल में आपके सामने देख रहे हो उस चमकता हुआ डायमंड को आपके सामने घुमता हुआ रोटेट हो रही है घुम रही है देख रहे हो आपके अंदर जो आत्मा है उसी के तरह ही एक आत्मा आप बाहर देख रहे हैं आपका ही एक पार्ट आप बाहर देख रहे हैं आपके थर्ड़ई के लेविल में आखों के लेविल में बाहर दो तीन इंच की दूरी पे सिर्फ तीन इंच की दूरी पे देखो उसको प्यार से और वो डाइमन्ड के उपर एक सुप्रीम डाइमन्ड को देखो वो भी बाहर वो सुप्रीम डाइमन्ड से बहुत पावरफुल किरने आ रही है और आपने जो डाइमन्ड को बाहर रखा आपके सोल का ही क्लोन उसमें एनरजी आ रही है और उसमें एक एक affirmation दो जो आप आपके लाइफ में देना चाहते हो manifest करना चाहते हो I am peaceful उस diamond में डालो जो बाहर diamond आपने रखा आप का ही जे रख्सकपी मेरा relationship बहुत अच्छा है मैं बहुत powerful soul हूँ मैं कभी भी आपना DNA को change कर सकती हूँ powerful recording कर सकती हूँ कर सकता हूँ मैं आत्मा हूँ इसलिए मैं अपने सारी blockage को clear करने के लिए अपने power को choose करती हूँ bliss को choose करती हूँ देखो उपर crazy crystal सबसे big diamond से आपका energy वो clone बाला diamond में आ रही है जो आपका ही एक आंग्ष है clone है जे रक्स है उसमें आप affirmation डालते जाओ जो भी आपको पसंद है जो भी आप manifest करना चाते हो वो भी डाल सकते हो मैं मेरा money blockage को clear करना चाता हूँ abundance है मेरे का पास money सुन्दर relationship मेरे पास abundance है रिष्टा सुन्दर होना ही मेरे लिए natural है मेरा body वह स्वास्त है डाल दो उस diamond में soul diamond में जो आपके body की बाहर अपने रखा अभी ये diamond को आप आपके soul में मार्च कर देंगे ये programming हो चुका ये programming तब तक रहेगा जब तक आप कोई नया programming ना करो अभी ये बाहर की diamond को आप अंदर के diamond में मिला दीजे और बोलिए integrate, integrate, integrate समाजाओ, समाजाओ, समाजाओ और अपने थार्ड़ाई में हाथ गमाएंगे टैप करेंगे इंटिक्रेट हो चुका है इंटिक्रेट, इंटिक्रेट, इंटिक्रेट आप ये जो programming की ये ये detach observer होके किये इसलिए ये programming सदा सत्त रहेगा क्योंकि आप अंदर बैट की नहीं किये बाहर करके, pure अवस्ता में उसको अंदर लेके आए जब हम किसी भी चीज़ को heal या blessings करना चाते हैं उसी से हमको detach होना पड़ता है This is the process of detachment process of soul programming कभी भी आपको अपने अपर प्रोग्रामिंग करना है तो ऐसे अपना soul crystal से एक दूसरा clone soul crystal तयार करना और उसको बाहर विजुलाइज करना और उपर डाइमोंड प्रॉजी soul supreme soul crystal को invoke करना उनसे energy आते हुए आप प्रोग्रामिंग करते जाना सारा प्रोग्रामिंग हो जाने के बाद वो soul crystal जो आपी है वो आपने आप मार्च कर देना समाहित कर देना इस इस काल्ड soul crystal प्रोग्रामिंग इसको हम और भी practice करेंगे आगे आगे चलते बहुत नए नए हम अपने pattern को break करने के लिए practice करेंगे वो सद्देता को practice करेंगे जो हमारे life में सद्द है दीरे दीरे deep breathe करेंगे और मनी मन में संकल्ब करेंगे जो मैंने आज change किया वो permanent है बगवान की शाक्षी लेते हुए उनको शाक्षी रखते हुए उनके पास रहते हुए उनका energy flow करते हुए उनके साथ जुरे रहते हुए जो आज मैंने change किया वो सब पर्मनेंट है और आज से आप आपके सारे रिष्टे में बगवान जी को क्लेम करेंगे वो वो रिष्टे जो आपको अच्छा थोड़े से कम लगता है उसमें आप जरूर उनको क्लेम करेंगे सब रिष्टे में क्लेम करेंगे ताकि वो आए और वो सब रिष्टे को हील करे भगवान के साथ हरी एक रिष्टे आप पर्फेक्ट बना लिए तो बाहर भी आपका हरी एक रिष्टा पर्फेक्ट हो जाएगा इस लोग को ओपिन हर्ट एडली अकसिप्ट कीजिए इसको समा दीजिए समाते हुए अपने को लवफुल समझते हुए बहुत लाव एंड लाइट आप में भर रही है लाव एंड लाइट आप में भर रही है बोटी में, सल्ब में, और्गंस में, मन में, बुद्धी में, संस्कारा में देने में लाव एंड लाइट Supreme Soul से अथा आ रही है 1000 ऑफ सांजनन और आपका हर कोडिंग को चेंज कर दी है नया information आज से आप नया information से चलिएगे पुराने सब डिलीट कर दी सब फाइल को आज आपने पेंडिंग फाइल को डिलीट करके स्पेस क्रियेट किया और उस स्पेस में नया फाइल डेवलफ किया ओटो पाइलट मोट को आज आपने डिलेट किया मैनुल मोट को चालू किया यह मैनुल सिस्टेम आपको प्रेजन्ट में रखेगा स्पिरिचुलिटी सिखाएगा आवरनेस में रखेगा सदा जागरित जागती जोद पावर प्रेजन्ट फोकस अहो लाफ फुल थेंक्यू सो मॉच थेंक्यू गाट फादर को थेंक्यू करेंगे खुद को वस्वात्मा को थेंक्यू प्रेजन्ट में रखेगा